Hello friends, welcome to my channel. I am Shweta. Cook with Shweta में आज मैं आपके साथ Paneer Lababdar की recipe share करने जा रही हूँ। Paneer Lababdar बहुत ही स्वादिष्ट होता है, इसको एक बार जरूर से ट्राई करें। और friends, video start करूं इससे पहले रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि प्लीज मेरे videos को लाइक एंड शेयर जरूर करें। और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि आगे आने वाले videos के नोटिफिकेशन आपको इजीली मिलते रहें। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो।
सबसे पहले 500 ग्राम पनीर लेंगे, उनको एक एक इंच के चौकोर टुकड़ों में कट करके रख लेंगे। तीन मीडियम साइज के प्याज लें, उनको भी बारीक काट करके रख लें। पांच मीडियम साइज के टमाटर लेने हैं, उनको भी कट करके रख लें। और थोड़ा सा अदरक लें, उसको भी बारीक काट लें और मिर्च अपनी आवश्यकता अनुसार रख लें। और 20 से 25 काजू आधे घंटे के लिए पानी में भिगो करके रख दें। फिर एक चौथाई चम्मच हल्दी लें, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच सब्जी मसाला और आधे चम्मच गरम मसाला ले लें और एक चम्मच नमक ले लें और चीनी थोड़ी सी यानी एक चौथाई चम्मच आप ले लें। और अगर आपको चीनी नहीं पसंद है ज़्यादा तो फिर आप ना डालें, लेकिन इसका फ्लेवर थोड़ा सा खटमिठा सा हो जाता है, इसलिए थोड़ी सी चीनी आप इसमें ऐड कर लें। फिर दो से तीन बड़े चम्मच आपने ऑयल लेना है, उसमें प्याज को जो अभी चॉप्ड करके हमने रखी थी उसको डाल देना है और इसको मीडियम आंच पे गोल्डन ब्राउन होने तक इसको भूनना है। इस तरह से जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए इसको चलाते रहें और गोल्डन ब्राउन होने दें। थोड़ी देर भूनने के बाद इसमें अदरक और मिर्च ऐड कर दें। अगर आप चाहें तो लहसुन भी यूज़ कर सकते हैं, मैं लहसुन यूज़ नहीं करती हूँ इसलिए मैं इसमें लहसुन ऐड नहीं कर रही हूँ। इस तरह से फिर हमें इसे भूनते जाना है जब तक ये गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। ये देखिए अब गोल्डन ब्राउन हो गया तो हमने इसमें टमाटर भी ऐड कर दिया, जो हमने काट के रखे हैं टमाटर ऐड कर दिया है। और इसको हमें तब तक पकाना है जब तक कि पूरी तरह से टमाटर गल नहीं जाते हैं, तो इसको बराबर चलाते रहें और इसको अच्छी तरह से पक जाने दें, यानी पूरे टमाटर जब अच्छी तरह से हमारे गल जाएं फिर उसके बाद इसको ठंडा होने के लिए रख दें। अब हमें काजू और दो दालचीनी के छोटे टुकड़े और दो हरी इलायची लेनी है और इनको मिक्सर में पीस लेना है। फिर उसके बाद जो मिश्रण हमारा ठंडा हो गया था उसको भी आप मिक्सी में पीस लें और पीस करके इसका स्मूथ पेस्ट तैयार कर लें। अब हमारा बहुत ही smoothy सा पेस्ट तैयार हो गया है और इस पेस्ट को अब दो से तीन बड़े चम्मच Deshi Ghee ले लें और उसको मीडियम फ्लेम पे चढ़ा दें, या फिर आप Butter भी यूज कर सकते हैं। और फिर उसमें आप इस पेस्ट को डाल दें और डाल करके इसको अच्छे से भून लें। हमें आंच मीडियम ही रखनी है या थोड़ी सी आप स्लो कर दें। ये बराबर चलाते रहना है आपने, यानी थोड़ी देर आपको इसको पकाना है जब तक ये घी नहीं छोड़ने लगे तब तक इसको आपको भूनते जाना है। जो मसाले हमने लिए थे वो सारे मसाले इसमें ऐड कर दें। काजू का जो पेस्ट बना के रखा है हमने उसको भी इसमें ऐड कर दें।
ऐड करके इसको अच्छे से मिला लें। मिला करके इसको बराबर से भूनते रहें, ये बिल्कुल भी लगे नहीं, इसलिए इसको बराबर चलाते रहें और फ्लेम को अपने हिसाब से एडजस्ट कर लें और इस तरह से इसे चलाते रहना जब तक कि ये घी नहीं छोड़ने लगे, तब तक इसको बराबर से चलाते जाइए और अच्छे से इसको भून लीजिए। जब ये भून करके पूरी तरह से तैयार हो जाता है तो अपनी आवश्यकता अनुसार इसमें पानी डाल दें, यानी जितनी आप इसकी कंसिस्टेंसी रखना चाहते हैं, यानी इसके टेक्सचर जैसा आप चाहते हैं उस हिसाब से इसमें पानी ऐड करें। तो मैंने इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड किया है क्योंकि थोड़ा gravy इसकी गाढ़ी होती है तभी ये अच्छा लगता है। तो इस तरह से हमने थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर लिया है और इस तरह से इसको पकने दें। तो पाँच से छः मिनट कम से कम इसे अच्छे से पकने दें और फिर उसके बाद उसमें पनीर ऐड कर दें। और पनीर ऐड करने के बाद आप इसमें दो टीस्पून कसूरी मेथी को अच्छे से ऐड करके इसको मिला दें। मिला करके अच्छे से इसको फिर से पकने देना है हमें। तो फिर से ये पाँच मिनट तक आप इसे आराम से पकने दें। और जब ये पूरी तरह से पक जाता है, यानी थोड़े इसमें बबल्स आने लगते हैं, आप देखते हैं इस तरह से ये उबल जाता है, तो ये आपका बन करके तैयार हो जाता है। तो ये हमारी Paneer Lababdar बन करके तैयार है। इसको आप गार्निश कर लें हरी धनिया से और जैसे भी आप चाहें इसको अच्छे से गार्निश करें और ये बहुत ही स्वादिष्ट होता है।
आई होप कि आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। Thanks for watching my video.